आज के video में हम जानेंगे ताकत के तीन ज़बरदस्त सिरप के बारे में। दोस्तों अभी आ, फीवर की बहुत ज़्यादा चल रही है, तो ऐसे में डेंगू फीवर या फिर टाइफाइड फीवर, चिकनगुनिया, निमोनिया, इस तरह से फीवर बहुत ज़्यादा हो रहा है। और इनमें जो है फीवर तो ठीक हो जाता है, लेकिन बाद में हाथ पैरों में कमज़ोरी महसूस होती है, शरीर जो है बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। तो ऐसी कंडीशन में कौन सा सिरप इस्तेमाल करना चाहिए, इसी के बारे में आज की video होने वाली है। गाइस आज मैं आपको ताकत के तीन ज़बरदस्त सिरप के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि कमज़ोर शरीर को हेल्थी बनाने के लिए और शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होते हैं। इस तरह के बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ, इसलिए आप इस video को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। और गाइस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे डेक्सोरेंज सिरप के बारे में। डेक्सोरेंज सिरप के बारे में शायद आपने भी पहले सुना होगा। ये बहुत इफ़ेक्टिव और फेमस सिरप है और ये आपको सभी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाएगा। डेक्सोरेंज सिरप फ्रेंको कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और 200 ml की इसकी एक बोतल होती है जिसका एम आर पी एक सौ चौहत्तर रुपये होता है। और इसके कंपोजिशन की बात की जाए तो इसमें बहुत ही इफ़ेक्टिव कंपोजिशन ऐड किए गए हैं, like iron, elemental iron, cyanocobalamin, folic acid, इस तरह से बहुत इफ़ेक्टिव इंग्रेडिएंट्स ऐड किए गए हैं। और इसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो डेक्सोरेंज सिरप को आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की कमी को पूरा करने के लिए यूज़ किया जाता है, यानी खून की कमी को पूरा करने के लिए इस सिरप को यूज़ किया जाता है। गाइस यहाँ पे हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों तरीके से लिख दिया है, आप इजी तरीके से देख भी सकते हैं और जो मैं आपको बोल के बता रहा हूँ अच्छे से आप समझ भी सकते हैं। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की कमी को पूरा करने के लिए इस सिरप को यूज़ किया जाता है, यानी अगर किसी पर्सन में खून की कमी हो जाती है, खून की कमी किसी भी वजह से हो सकती है, जैसे प्लेटलेट बहुत ज़्यादा डाउन हो जाती है, ऐसे में खून की कमी हो जाती है, हीमोग्लोबिन लो हो जाता है, उसकी वजह से शरीर में बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती है और हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, यानी प्रतिरक्षा प्रणाली बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से शरीर में बहुत ज़्यादा बीमारी लग जाती है। और लो एनर्जी लेवल है, यानी ऊर्जा का जो स्तर है वो बहुत ज़्यादा कम है, तो ऐसी कंडीशन में डेक्सोरेंज सिरप को यूज़ किया जाता है। ये क्या करता है, शरीर में खून की कमी को पूरा करता है। खून की कमी किसी भी वजह से हो सकती है, जैसे अभी मैंने आपको बताया प्लेटलेट डाउन है या फिर कोई प्रेग्नेंट लेडी है, चाइल्ड बर्थ के टाइम बहुत ज़्यादा खून की कमी आ जाती है, या फिर कोई एक्सीडेंटल केस हो जाता है उसमें बहुत ज़्यादा खून की कमी हो जाती है, या फिर नॉर्मली शरीर दुबला पतला है तो उसमें खून की कमी हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में डेक्सोरेंज सिरप का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। ये क्या करता है, खून की कमी को बहुत अच्छे से पूरी करता है और इम्यून सिस्टम को बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है, जिससे जल्दी से कोई बीमारी नहीं लगती और शरीर में एनर्जी के लेवल को भी बहुत ज़्यादा बढ़ाता है। डेक्सोरेंज सिरप से आप शरीर को आराम से हेल्थी बना सकते हैं।
अगर आपको टाइफाइड फीवर हुआ है या फिर चिकनगुनिया हुआ है तो ऐसे में जो है बहुत ज़्यादा कमज़ोरी शरीर में आ जाती है, तो उसको पूरा करने के लिए और स्पेशली खून की कमी को पूरा करने के लिए आप इस सिरप को आराम से ट्राई कर सकते हैं। और इसकी डोज के बारे में बात की जाए तो आप इसे 10 एम एल सुबह शाम खाने के बाद ले सकते हैं, यानी 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम खाने या नाश्ते के बाद ले सकते हैं। अब हम जान लेते हैं नेक्स्ट zincovit syrup के बारे में। जिनकोविट भी बहुत इफेक्टिव सिरप है, इस सिरप का भी बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। और zincovit syrup apex कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। 200 ml की इसकी एक बोतल होती है जिसका एम आर पी एक सौ पैंसठ रुपये होता है। और ये मल्टीपल मल्टीविटामिन सिरप है, इसके अंदर बहुत सारे मल्टीविटामिन्स ऐड किए गए हैं। इसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो zincovit syrup को फटीग यानी शरीर में थकान या फिर वीकनेस, कमजोरी, स्ट्रेस, माइंड पर तनाव सा बना रहता है, इस तरह की बहुत सारी कंडीशन में यूज़ किया जाता है। डेंगू फीवर हो जाता है या टाइफाइड फीवर हो जाता है, निमोनिया, चिकनगुनिया, इन सब के बाद जो है शरीर में कमज़ोरी बहुत ज़्यादा आ जाती है, तो उसको पूरा करने के लिए zincovit syrup को यूज़ किया जाता है। ये क्या करता है, शरीर की थकान को दूर करता है, कमज़ोरी को दूर करता है और माइंड पर तनाव बना रहता है, स्ट्रेस बना रहता है, जिसकी वजह से नींद भी नहीं आती है। तो ऐसी सभी समस्या को ये सिरप काफ़ी अच्छे से ठीक करता है। और गाइस कैल्शियम की कमी को भी zincovit syrup आराम से ठीक करता है। और गाइस ये कैल्शियम की कमी को भी काफ़ी अच्छे से पूरी करता है, जिसकी वजह से हड्डियों में दर्द नहीं होता, हड्डियों से कड़कड़ की आवाज़ नहीं आती, जॉइंट जो है हमारे मजबूत रहते हैं, दांत बहुत ज़्यादा मजबूत रहते हैं। तो इस तरह की कमजोरी को दूर करने के लिए और शरीर को हेल्थी बनाने के लिए आप इस सिरप को आराम से ट्राई कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है आप इसे फीवर के बाद ही यूज़ करें, अगर कोई नॉर्मल पर्सन है और उसको शरीर में कमजोरी या थकान महसूस होती है तो आप इस सिरप को आराम से ट्राई कर सकते हैं। और गाइज़ जितने भी मैं आपको ये सिरप बता रहा हूँ इन्हें फ़ीमेल और मेल सभी आराम से ले सकते हैं। और इसकी डोज़ की बात की जाए तो इसे भी 10 एम एल सुबह शाम खाने के बाद ले सकते हैं, फिर आपको बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब हम जान लेते हैं नेक्स्ट न्यूरोकाइंड सिरप के बारे में। गाइस न्यूरोकाइंड सिरप के बारे में भी आपने सुना होगा, ये भी बहुत इफेक्टिव सिरप में से एक है। इस सिरप का भी काफ़ी कमाल का रिजल्ट देखने को मिलता है। और न्यूरोकाइंड सिरप मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। 210 एम एल की इसकी एक बोतल होती है जिसका एम आर पी एक सौ पचपन रुपये होता है। इसके इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए तो इसमें भी आपको बहुत सारे मल्टीविटामिन देखने को मिल जाएंगे, like mecobalamin, vitamin B six, niacinamide, biotin, zinc sulphate, potassium iodide, ferric ammonium citrate. इस तरह से आपको बहुत सारे मल्टीविटामिन्स देखने को मिल जाएंगे।
और इसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो न्यूरोकाइंड सिरप को न्यूट्रिशनल की डेफिशिएंसी हो जाने पर यूज़ किया जाता है, यानी पोषक तत्वों की कमी हो जाने पर इस सिरप को यूज़ किया जाता है। मान लीजिए हमारा खान पान सही नहीं है, हम अच्छी तरीके से डाइट नहीं ले पाते हैं, अच्छे तरीके से खाना नहीं खा पाते हैं, उसकी वजह से शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ गई है, शरीर में बहुत ज़्यादा वीकनेस आ गई है, शरीर में थकान, कमज़ोरी, इस तरह की समस्या है, तो ऐसी कंडीशन में न्यूरोकाइंड सिरप बहुत इफ़ेक्टिव होता है। ये क्या करता है, न्यूट्रिशनल की डेफिशिएंसी को काफ़ी अच्छे से पूरी करता है। जब हमारे शरीर में न्यूट्रिशनल की डेफिशिएंसी नहीं होगी फिर हमारा शरीर भी हेल्थी हो जाएगा। यानी ये क्या करता है, न्यूट्रिशनल की डेफिशिएंसी को काफ़ी अच्छे से पूरी करता है, जिसकी वजह से शरीर में कमजोरी, थकान, इस तरह की कोई भी समस्या देखने को नहीं मिलेगी। और guys, Neurokind syrup low immune system को भी बूस्ट करता है, जिसकी वजह से शरीर में जल्दी से कोई बीमारी नहीं लगती और ये हमारे जॉइंट को, बोन्स को, इन सबको काफ़ी अच्छे से हेल्थी बनाता है। शरीर की सभी तरह की कमजोरी को दूर करने के लिए और शरीर को हेल्थी बनाने के लिए आप इस सिरप को आराम से ट्राई कर सकते हैं। और इसकी डोज की बात की जाए तो इसे भी आप 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम खाने के बाद ले सकते हैं, फिर आपको बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो गाइज़, आज मैंने आपको बताया कमजोरी के तीन ज़बरदस्त सिरप के बारे में। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।